हेलो अब्रीबान कैसे हैं आप लोग अच्छे चलिए कुछ मैत के क्वेश्चन्स हमें मिले हैं जो स्सक्राइब में पूछे जा रहे हैं कैसा की आपको कहीं देखने को नहीं मिला है के जाँ ऩ ढ देखने को नहीं मिलाा है जहीं बहुत क्लिए है बहुत इसा आया था एक question इस तरह का आया था इसको तो memory based हम questions लेते हैं कुछ question मैंने website से site से उक्षथा कियें कुछ student से बात करने के बाद मुझे मिले हैं तो अमूमन जो questions मिले हैं कुछ मैं दिखा रहा हूं किस तरह की maths के questions आपको आगे मिल सकते हैं ठीक है तो exactly questions वही होंगे नहीं होंगे यह मैं नहीं कह सकता लेकिन उस जैसे question भी आ रहे हैं और कुछ exactly भी होंगे कि वह questions आया थे तो अगर आप जा रहे हैं तो question का level देखने कैसा होता है most important thing यह है कि आपको दिखाने का मकसद है कि questions ऐसे आ रहे हैं क्योंकि जो GK का वीडियो था सिर्फ और सिर्फ दिखाना था आपको कि कैसे GK की questions आ रहे हैं उसमें भी लोगों ने गल्दिया निकालना शूर कर दिया है भाई मुझे पता है 512 x 2 करेंगे तो हजार 24 आता है ना कि हजार एंबी का एक जीबी होगा हजार 24 का एक जीबी होगा वो नेचुरल साथ इतना छोटी सी बात आप नहीं समझ पाते हो ठीक है जल्दवाजी में आप लोग क्या करते हो छोड़िये गल्तिया निकालना शुर अधिकतर सही questions हमको नहीं मिल पाते हैं अगर question paper होता तो सही बात कहीं जा सकती है लेकि question paper नहीं मिल रहा है qeaces apply तो साथ फर्वरी के बाद बर जिब सबका paper हो जायेगा ठीक है इसना कुछ कहना था चालिए शुरू करेंगे उसके पहले अगर चैनल को सस्क्राइब नहीं किया थो प्लीज दू सस्क्राइब गाइजिश्टिशन कि यहाँ पर आपको सारे सब कुछ मिल जाता है सिब एक चैनल पर नोटिफिकेशन लेकर सब कुछ मिलेगा और चलिए शूर करते हैं टाइम जदा खरम नहीं करेंगा पहला कुशन ले लेते हैं होफ़ली आपको कुशन समझ में आ रहा होगा मैं पढ़ देता हूं कुशन अगर क्लियर दिख नहीं रहा है लिखा है इन 40-liter mixture of milk and water 40-liter का mixture जिसमें milk और water तो इन क्वाटर जो रिशियो है साथ इस टू वन का रिशियो है अगर उस रिशियो को 3-1 का बनाया जाए तो इन क्वाटर शूड बी अड़ेड़ में कितना लेटर पानी और इसमें आड़ किया जाए है कि 7-1 का जो रिशियो है वो 3-1 का हो जाए 40-liter का mixture था सुरू में दिखे सिंपल सा लॉजिक है कुछ ऐसा कुछ इसमें रहता नहीं है 40-liter है ठीक है उसको डिवाइट किया गया 7-1 के रिशियो में तो यह जो 7 है यह milk है और यह water है तो इसमें milk कितना होगा चालिस में का साथ रिशियो साथ का मिल्क है आठ मसे कितना आए गई थाटी फाइफ सिमिलरली चालिस मसे मिल्क वाटर कितना है आठ मसे कितना आ जाएगा पांच हो गया चालिस अगर दुनों को एड़ करें तो चालिस की तो बनेगा तो मतलब 35-liter जो है वो वो मिल्क है और 5-liter जो है वो वाटर है यह चीज के लियर है ठीक है step 1 और step 2 देखिए अब आपके पास क्या है 35 लिटर मिल्क है और 5 लिटर पानी है वो क्या कह रहा है कि कितना लिटर पानी 5 लिटर पानी कितना लिटर पानी और आड़ कर दे जिसका रिडिश्यो 3 to 1 हो जाए कितना लिटर चलिए हम निकालते हैं कोशिश करते हैं इसको कॉस्ट मुल्टिपील कर लिजिए यह हो जाएगा 15 प्लस 3 x is equal to 35 x is equal to 3 x is equal to 20 x is equal to 20 x is equal to 20 by 3 ठीक है बहुत सिंपल सा कोशिशन था ऐसा कुछ इतना परिशान करने वाला कोशिशन नहीं था लेकिन एक्जाम में जब आता है तो परिशान ही होती है क्योंकि वहाँ time management का issue रहता है ठीक है इनका जो ratio है वो में और डाक्टर का वो ratio है 5 x 1 का ठीक है तो वो में प्लस डाक्टर का जो average age यहां से निकाल देंगे 42 है महलब दोनों का average अगर दोनों का age जोड़ेंगे तो 42 है अब क्या है 5 x 1 का है 5 क्या है women 5 है कितने मसे 6 मसे total कितना है 42 कितना आ जाएगा यह 7 7 7 6 7 7 बार जाएगा 7 5 35 women's की age 35 अगर 42 है अगर daughter का निकाले कितने मसे 6 मसे तो यह आजाएगा कुछ 7 बार ठीक है तो अगर दोनों का करेंगे तो 42 बनता है जो total यहां पर 42 आया भी था ठीक है अब यह women's की age हो गई और यह daughter की age हो गई percentage अब क्या कह रहा है what will the ratio their ages after 5 year 5 साल बदोनों का ratio कितना होगा यह 35 की है यह 7 की है 5 साल बद चालिस की हो जाएगी और यह कितने का हो जाएगा यह 12 का हो जाएगा यह ratio हो जाएगा 4 से cancel का लिए 10 इस टू 3 का ratio हो जाएगा सिंपल सा कोशन है इसमें कुछ नहीं था बताने वाला जैसे लास्टल से website CRB की हैा थीए इसमें कुछ नया नहीं थाendes नहीं था ठीक है दस्तारी का question है यह दस्तारी का paper थोड़ा सा moderate था थोड़ा सा level उपर था उसमें से question आया था मैंने पहले कहा था formula अगर आपको पता हो को तो ही कर पाएंगे देखें क्या आपको दिया हुआ है cos 15 degree minus sin 15 degree दिया हुगया है sorry साइच में फिर दिया है ठीक है किसी a को convert कर ले क्योंकि यह दोनों जो cos a minus sin a formula को नहीं बनता है na cos a cos b बन सकता है तो किसी को इसको हम convert कर ले रहे हैं चलिए cos 15 minus इसको हम convert कर रहे हैं इसको 90 minus theta होता है तो theta कितना है 15 degree cos 15 degree minus sin 90 minus 15 कितना जाएगा cos 15 degree minus यह convert हो जाएगा इसमें cos में तो cos 75 degree यह conversion पता है अब देखिए cos a minus cos b यह बन गया ठीक है चलिए cos a minus cos b का formula क्या होता है अगर आपको formula पता होगा तो sin a plus b by 2 sin b minus a by 2 सिंपल था है अगर formula यह पता होगा तो यह आप कर पाएं क्योंकि मैं बता रहा हूं 9-10 कुछ questions आये हैं जो formula based प्याएं तो यहां रख लेते हैं a हमाय पास क्या है यह है और b हमाय पास यह है simply आप रख लें 2 sin 15 plus 75 by 2 sin 75 minus 15 by 2 यह आजाएगा 2 sin कितना यह 90 आएगा और 90 by 2 45 sin यह आजाएगा 66 30 ठीक है sin 45 कितना होता है यहां कर लेते हैं 2 into sin 45 1 by root 2 into sin 30 1 by 2 1 by root 2 ठीक है थोड़ा सा complicated था अगर आपको formula पता होता तो आप कर लेते हैं देखिए एकात question तो आएंगे ऐसे जो formula based होंगे और यह आए देखे गए हैं ठीक है चलिए आगे बढ़ेंगा अगला question ले लेते हैं चलिए यह question देख लेते हैं I hope आपको writing समझ में आ रहे हैं मैं पढ़ देता हूं question the length of the rhombus diagonal rhombus diagonal है जिसकी length दी है और 16 हो देखिए rhombus होता क्या है rhombus इस तरह होता है कुछ ठीक है यह rhombus इसकी diagonal दी गई है यह diagonal को जो बीच की है यह दोनो diagonal दी गई है यह वाली जो है वह वह 16 है और यह वाली जो है वह कितनी बारा दी गई है ठीक है find the side यह पूछा गया है बहुत simple होता है सबसे easiest question है यह पूरी 16 है यह कितनी होगी 8 यह पूरी 12 है यह कितनी होगी 6 यह कितना आएगा 10 एकसिस कोड़ टूट 10 कदो बहुत simple कुछ कोशन तो बहुत आसा आसा question नहीं है कि बहुत tough question आ रहे है question बहुत आसा ठीक है चलिए आगे बढ़ेंगे चलिए question देख लेते है ठीक है एकस इसकोल टूट आपको क्या दिया गया है root 7 root 7 root 7 and infinity तक find x पता इसका answer क्या होगा इस तरह कभी भी question मिले इस तरह के कभी भी questions मिले माली जी question तो आया था यह question में एक हाल से आठ तारीको आठ जैन को पूछा गया है morning or evening shift में आया है शायद morning में आया है शायद afternoon पुछा गया था बहुत easy question होता है बहुत easy question होता है बहुत जादा easy question होता है देखिये करते क्या है यह इसकी value x है ठीक है तो x is called to अच्छा shortcut यह है एक मिनट में shortcut ही बताता हूं अगर x is called to root 5 root 5 root 5 infinity x is called to root 21 root 21 root 21 पता है इनके answer क्या होंगा इसका answer जो होगा 7 होगा इसका answer जो होगा 5 होगा इसका answer होगा 21 होगा कदम simple सा है दीखिये मैंने कुछ दिन पहले बताया था कि प्लस होता है बीच में तब क्या करते है बताया था और जब प्लस नहीं into है answer अगर infinity तक है तो simple जो number digit d है वही repeat होती है कैसे question आता है दिमाग में कैसे यह वह भी हम बताते है आपको x is equal to 7 यह लिख सकते हैं यह x ही तो है जो x ही दिया गया हुआ यह x ही है ठीक है squaring both side x is equal to 7 x x is equal to 7 x x cancel हो जाएगा यहां से x is equal to 7 आया गया 7 तो simply अगर ऐसा से repeat होके infinity हो रहा है तो answer वही होता है ठीक है इस तरह के questions मुझे लेने है और इस तरह के मुझे यह चार या 5 टाइप बनते हैं और questions frequently आते हैं तो मैं कोशिश करूँ अगले वीडियो में इस तरह के जितने questions बनते हैं कुछ ऐसे होते है प्लस वाले होते है ठीक है जो मैंने बताया था कि अगर 12 हो तो 4 x 3 करके अगर यह 7 है यह तो नहीं बन रहा है इसको कैसे solve के रहेंगे अगले वीडियो में जरूर मैं आपको बताऊँगा ठीक है चली अगले question पर में चलते हैं चली एक question देख लेते हैं यह 10 तारीक को आया है 10 जयन को पूछा गया था मानी शिफ्ट में आई थिंग मैंने कहा था formula को पता होगा तो ही कर पाएंगे यह क्या लिखा होगा 10 47 degree plus 10 43 degree upon 1 minus 10 47 10 43 यह क्या है यह 10 a plus b का formula ही तो लिखा है 10 a plus b का formula क्या होता है 10 a plus 10 b upon 1 minus 10 a into 10 b कितना simple सागर का formula पता होगा तो क्या है बस क्या करना है 10 a plus b a कितना है आपका 47 47 plus b क्या है 43 ठीक है यहां कर लेते है 10 47 plus 10 43 कितना होता है 10 90 होता है infinity infinity यह answer था simple base है formula based अगर formula आपको पता है तो question में कुछ रहता नहीं है question देखने इतना complicated लग रहा था लेकिन था गया 10 a plus b का formula ही तो पूरा ही लिखा हुआ था बस a plus b कर देना है 47 plus 40 दी 90 infinity infinity ठीक है चली आगे पढ़ें चली एक question देख लेते हैं profit and loss से था और इस तरह question अकसर पूछे जाते हैं exam में क्योंकि यह question थोड़ा easy and moderate दोनों में आ जाता है इसलिए question की probability बढ़ती है question आपको समझ में आ रहा है मैं पढ़ देता हूँ a man brought a old typewriter rupees 1200 एक आदमी 1200 का पुराना typewriter खहित के लाया and he spent 200 on it on its repairing 200 उसने खर्च किया और उस typewriter पे उसको repair करने में खराब था पुराना था फिर उसने उसको क्या किया he sold it for 1680 1680 उसने बेच दिया ठीक है cost price क्या थी कितनी थी 1200 1200 उसने खरीदा था लेकिन 200 उसने उसको repair कराने में लगाया तो 1400 उसने पूरा उसने उसका पड़ा पैसा जो उसने अपने जेब से लगाया ठीक है selling price बेचा कितने में उसने 1680 में खत्म question खत्म हो गया cost price 1400 है 1600 में बेचा है इसका मतलब है कुछ profit हो रहा है उसको अब क्या पूचा profit percent बूचा है profit percent क्या होता है 1680 1400 माइनस अपन 1400 इन 200 यह कितना आ जाएगा 280 जा जाएगा 1400 into 100 20% 20% profit हुआ बहुत simple सा question था घुमाने वाली बात यह थी 200 उसने extra और अपने लगाया तो वह cost price में ही add होता है अगर कुछ समान आप लेके आ रहा है अगर आप उसपे कुछ खर्चा कर रहे हैं तो आपने अभी तो उसपे पैसा लगाया लोग कहते नहीं कि अरे यार इतने तो मेरा traveling allowance हो जाएगा यार मुझे आनेगा तो अगर आऊंगा मेरा खर्चा जो हो गई बाकी खाने पीने अभी तो हो गा तो वह अपनी jb से लगाना पड़ेगा मुझे ऐसे कहते ही न तो जो अपनी jb से लगाना पड़ रहा है तो वह आप आपके आपकी पैसा जा रहा है तो 1200 का टाइप राइटर था, 200 रुप उसने रिपेर कराने में लगाया, तो 1400 टोटल के खर्चुमा में लगा, जो कॉस प्राइज आईगी, वो 1400 बनेगी, ना कि 1200, ठीक है, बस सिंपल से था, ये कोशन अक्सर पूछ लिया जाता है, और ये कोशन 11 तारीक को पूछा गया, 11 जैन को आया है था, मैं कोशन पढ़ देता हूं, आको समझ नहीं आ रहोगा, average weight of 25% is increased by 1 kg, when one man weight 60 kg is replaced by a new person, the weight of new person, average मुझे लेना है, भी average मुने पढ़ाया नहीं है, फिलाल इस कोशन देखे, कैसे tackle करते हैं, सिंपल है, average हमें निकालना है, अभी 25 लोगों का average क्या है, हमें नहीं हम क्या मानते हैं, x मान लेते हैं, ठीक है, x average है, 25 लोगों का x average है, ठीक है, तो क्या होगा, 25x, total होगा, ऐसी तो करते हैं, total निकालने क्या करते हैं, total क्या करते हैं, average in 2% जितने लोग हैं, तो average हमारा x माना हमने, और total हमने क्या कर दिया, कितने लोग हैं, 25 लोग हैं, चलो समझो एवरेज एक्स था जब ये था सिंपल सा एक क्वाडिटी क्वेशन बन जाती है और आप इसको सॉल कर पाओगे दोखो एवरेज एक्स था इसकोल टू जब 25 एक्स लोग थे एक आदमी गया ठीक है कौन गया 60 कजी वाला इसमें से रिमूव हुआ एक आदमी आ गया वाई माल लेते हैं जब इन लोग का एवरेज निकाला गया 25 लोग का तो ये जो एवरेज था वो एक बढ़ गया खतम हो चुगा एक कोशिए फिर से मैं कोशिश करता हूँ ध्यान से देखिएगा एक्स एवरेज था जब 25 एक्स लोग थे उसमें से एक आदमी निकला जो 60 kg का था उसको निकाल दिया और एक आदमी को एड़ किया जो उसकी जगा पर आया है वो पता नहीं हम वाई माल लिया जब हमने इनको पूरा एवरेज 25 लोग को निकाला इनको निकालने के बाद उनको एड़ करने के बाद 25 तो एवरेज जो पहले था वो एक केजी बढ़ गया 25 एक्स प्लस 25 इसकोल टू 25 एक्स माइनस 60 ठीक है तो 25 एक्स से 25 एक्स कैंसिल हो गया 25 प्लस 60 यह 60 दर आजागा इसकोल टू वाई तो वाई इसकोल टू 85 केजी जो नया आदमी आया है यह 85 केजी है सिंपल सा अगर यह क्वाडिटी बना लेंगे आप तो आप हर कोश्चन सॉल कर लेंगे सिंपल ऐसे ही होता है ठीक है एवरेज में जब लूँगा तो आपको और कोश्चन इस तरह की दिखाऊंगा कैसे होता है ठीक है चलिए फिलाल आगे बढ़ेंगे चलिए यह कोश्च दिखाँ इसहां में 11 जान को आया हुआ है एबी पहलेल है और यह एंगल जहने है यह 45 है और च फर्टिफाइए अगर एक स्पूछा pół से अगे ठीक है चलिए और टोरा हटने 75 एंगल हो गया यह गोला पूरा कितने का मनता है 360 का 360 के 75 माइनस कर दो तो कितना है गा 285 डिगे x is equal to 285 बहुत सिंपल सा question था थोड़ा सा अगर आप concept clear होगा तो यह आप कर लेते ठीक है चलिए यह question लेते बहुत इंट्रस्टिंग question है एक मिनिट मैं pen select कर लेता हूं ठीक है चलिए दिया है 7 3 8 A 6 A is divisible by A तो A की value पूछा गया है ठीक है बहुत सिंपल है इस तरह की value दी गई हो और 11 का divisible हो यह यह और यह 7 प्लस 8 प्लस 6 ठीक है और यह वाली 3 A और यह 3 प्लस ए प्लस ए इसकोल टुजीरो क्या जाएगा यह 3 प्लस टू ए माइनस सॉरी यह कहना गया है कितना हो पंद्रह एक्टेस 3 दर जाएगा तो 2 A इसकोल 2 माइनस 3 A इसकोल 2 18 बाइ 2 A इसकोल 2 9 बहुत सिंपल है पहले वाला जो डीजेट होता है पहला तीसरा पांचवा ठीक है को माइनस करना है दूसरे चौथे और छटे से इसको इससे माइनस करें इसकोल 2 0 रखिए एक्वेशन बनेगी और आपका निकल जाएगा अगर डिविजल भाई 11 है तो यह कंडिशन आराम तर लगती और यह कोशन आते हैं यह कोशन आया हुआ है यह कोशन नौतारी को श्याद आफ्टरून शिप्ट में पूछा गया थ यह कोशन पूछा गया है तो इस तरह की कोशन आते हैं ठीक है बहुत इजी है अगर इस पैटन में आप सौल करना जानते हैं तो 11 के डिविजल आप आराम से निकाल सकते हो और जो प्री का लेवल का पेपर होता है कुछ ऐसा ही लेवल होता है क्योंकि कोशन थोड़े बहु और मिलते जाएंगे मैं आपके सामने लेकिया होगा ठीक है फिलाल थैंक यू पर वाचिन इस वीडियो